आप सभी ने चुईमु यानि की लाजबंती के पौदे के बारे में जरूर सुना होगा ये एक ऐसा पौदा होता है जिसे चुने से उसकी पत्तियां सिकुड जाती हैं ये बहुत ही समवेदन शील पौदा होता है जिसे कई नामों से जाना जाता है चुईमु ये लाजबंती और शर्मीली इन नामों से दोस्तों इस पौदे को जाना जाता है और आयरुवेद के मुताविक दोस्तों इसके कई ओशिदिया गुड भी होते हैं जिसके लिए इसे ओशिदी के रूप में भी यूज़ किया जाता है लाजबंती नाम से ही दोस्तों आप समझ गए होंगे कि इस पौदे को छूने से वह शर्मा जाता यानि कहने का मतलब है कि इसके पत्तियां दोस्तों सिकुड जाती है इस चुईमुई पौधि के दोस्तों पौश्टिक गुड़ों के आधार पर लाजबंती आयुर्वैद में और शिदी के रूप में प्रयोग में लाया जाता है आए दोस्तों जानते हैं इस पौधि के वारे में हमारे आजके इस वीडियो में सबसे पहले जानते हैं दोस्तों ये पौधा होता क्या है तो दोस्तों छुईमुई का पौधा एक प्रकार का 12-80 जाड़ी होता है जो कि उचाई में बहुती कम बढ़ती है इस जाड़ी में काटे होते हैं इस पौधी की उचाई दोस्तों लगवग 15-100 cm के बीच होती है जब में आप देखते होंगे इसकी जड़े पतली और वेलनाकार होती है इस पौधे की मोटाई लफग 2 cm होती है इसके पत्ते दोस्तों छोटे-छोटे होते हैं जो शाखाओं के दोनों और होते हैं ये पौधा और शिदिये गुड़ों से भरपूर होता है लाजवंती को दोस् के और छोटे होते हैं इसकी जड़ दोस्तों स्वाद में अमली और कठोर होती है दोस्तों ये पौधा प्रकृती में ठंडी तासीर का होता है आयरुवेड में दोस्तों लाजवंती के बहुत से फायदे बताएं जिनमें कव पित को दूर करना नापकान से खून बहना दस् कुछ्ट या फिर दोफिर जोनीके रोगों में भी आराम दिलाती है तो आखी दोस्तों जानते हैं क्या है इस पौध्य के वो फायदेए जिसके लिए आप इसको घर में लगा सकते हैं और इसका प्रयोग कर सकते हैं अलग-अलग परिशानिया होने पर दोस्तों खासी से र हो जाता है यानि कि आपको खाने की विजरुवत नहीं पड़ती है आपको सिर्फ इसकी जड़ को गले में बान लेना होता है दोस्तों यह एंटी डिप्रेसिंट एंटी एंजाइटी और मेमरी के लिए भी बहुत फायदे मन्ध होती है आयुर्वेट के मुताबिक छुईमु चिंता और अपसाथ जैसी मानसिक बिमारियों के लाज के लिए दोस्तों छुईमी के पौधे का अर्क आप बनाकर प्रयोग में ला सकते हैं इसका अर्क दोस्तों आप रोजाना सुबा और शाम को एक चम्म सेवन कर सकते हैं ऐसा करने से कुछी दिनों में आपको दोस्तों इन परिशानियों में लाव मिलने लगता है घाव भरने के लिए भी दोस्तों इस पौधे का प्रयोग किया जाता है परमपरागत रूप से दोस्तों इस पौधे की पत्यों का उप्योग घाव उपचार के लिए किया जाता है आप इस पौधे के रस का उप्योग दोस्तों गहाओ के संक्रमन को फैलने से रोकने के लिए भी कर सकते हैं और उनका उपचार कर सकते हैं दोस्तो कई स्टेडीज में ये पता चला है कि इस पौदे में गहाओ को ठीक करने वाले गुड़ होते हैं इस पौदे की पत्तियों को पीस कर दोस्तो रस निकाल लेना होता है आपको और घहाओ पर उस रस को लगा लेना होता है इसके उपचार गुड़ दोस्तो घहाओ को जल्दी ठीक करने में मदद करते हैं साथ ही दर्द को भी दोस्तो ये शान्त कर देते हैं दोस्तों ये घाओं को ठीक करने का एक बहुत ही प्रभावी और प्राकर्तिक तरीका है दोस्तों गठिया के लिए भी आयरवेद में इसका बहुत प्रयोग बताया गया है जो लोग गठिया रोग से पीलित होते हैं उनके लिए लाजवन्ति एक दवा का काम करती है इस पत्तियों का पेश्ट आपको बनाना होता है और जिस जगह आपको प्रॉब्लम हो वहां पर दोस्तों इस पेश्ट को आपको लगा लेना होता है इस पेश्ट को रात बर आपको लगे रहने देना है और हर दिन दोस्तों आपको इस पेश्ट को उस जगह पर लगाना है और से 10 मिली लीटर दोस्तों लाजबंती पत्ते के रस को आपको पी लेना होता है जो कि अपच के कारण दोस्तों बुखार काम लाया पी लिया और सभी प्रकार की पित्ते संबंदी रोगों में भी आपको लाव पहुंचाता है तो दोस्तों पित्ते संबंदी परचानिया होने पर भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं दोस्तों आज के समय में जो सबसे कॉमन और बहुत कष्ट दाई परिशानी जो चल रही है वह दोस्तों बहुत ज़्यादा मसाले तीखा भोजन करने की वज़े से यह समस्या आम तोर पर हमारे आजकल के लोगों में देखने को मिलती है दोस्तों बवसीर की समस्या से राहत पाने के लिए चुई मुई या लाजवन्ती के पौदे का इस्तमाल आप कर सकते हैं आयुरवेट के मुताविक बवसीर के इलाज के लिए उसका इस्तमाल प्राचीन काल से ही होता आ रहा है कुछ लोगों को बवसीर की समस्या होने पर उने मल के साथ खून आने की समस्या भी होती है इसे दोस्तो खून ही बवसीर के नाम से जाना जाता है इस इस्तिती में लाजवन्ती या छुईमुई के पौदे का इस्तमाल दोस्तो बहुत ही फायदे मंद होता है बवसीर की समस्या ऐसे छुटकारा पाने के लिए दोस्तों आप छुईमुई के पत्तों का इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तों आपको छुईमुई के पत्तों को ले लेना और उसे छाय में सुखा लेना है बाद में दोस्तों आप इनका चून बना लीजिए और इसके चूंड को दोस्तो एक ग्लास दूत के साथ में आपको सुबा साम लेना है निमत रूप से दोस्तो ऐसा करने से आपको बवसीर और्ष की समस्या में फायदा मिले का और वो जल्दी ठीक हो जाएगी दोस्तो डायरिया की समस्या होने पर भी छुईमी का प्रयोग आयुर्वेद में बताया गया है सामाने और खूनी दस्त की समस्या होने से छुईमी या लाजवन्ती के पत्तियों का इस्तमाल किया जा सकता है दस्त के इलाज के लिए भी दोस्तों इसका इस्तमाल सेक्लों सालों से किया जा रहा है दस्तों पेचे साधी की समस्या में दोस्तों छुईमी के पत्तियों का अर्ग बना कर पिलाने से फायदा मिलता है इसके अलावा आप खूनी दस्त की समस्या होने पर छुईमी के पौदी की जड़ का चून बना कर दोस्तों मरीज को लगभग 3 ग्राम चून दही के साथ खिला सकते हैं एक से दो बार खिलाने से ही दोस्तों खूनी दस्त की समस्या तुरंट खताम हो जाती है दोस्तों महिलाएं भी लाजबंती का उपयोग अपने मासिक धर्म संबंदी समस्याओं के दौरान कर सकती हैं क्योंकि ये हार्मोन्स की दोस्तों अन्यमित्ता को दूर करके महावारी सजली समस्याओं के लक्षडों को कम करने में मददगार साबित होती है दोस्तो अस्तुमा की समस्या में भी छोयमी को असरदार आयरुवेदिक औशदी माना गया है अस्तुमा में इसका इस्तुमाल बहुत ही फायदे मन्द होता है लाजमन्ती या छोयमी में दोस्तो कफ को खत्म करने के गुड़ पाया जाते हैं इसलिए इसके इस्तमाल जो दोस्तों अस्थमा की समस्या में कब बनने से छुटकारा पाया जा सकता है। इसके पौधी का दोस्तों अर्प का सेवन करने से अस्थमा की समस्या में फायदा मिलता है। लेकिन इसका उपयोग करने से पहले आप किसी वैद या आयरुवेदिक एकपर्ट से सला जरूर ले लिवर की बिमारियों से पीड़ित दोस्तों मरीजों की संक्या दिन बदिन बढ़ती जा रही है आयरुवेदिक विश्वशक्यों का मानना है कि लिवर से जोड़ी समस्याओं में लाजबंती का उपयोग करना लाबधायक हो सकता है लाजबंती में दोस्तों हैप्टो प्रोटेक्टिव की क्रिया शील्टा पाई जाती है जोकि हिप्टो टॉक्सिन से लिवर को सुरक्षित रखती है दोस्तों ये तो अभी तक आपने जाने की छोईमो यानि लाजबंती के क्या फायदे होते हैं आई अब जानते हैं दोस्तों आपको इसे किस प्रकार सेवन करना है या किस तरह आप इसका सेवन कर सकते हैं अलग-अलग परशानियों में छोईमी को दोस्तों आप ओरली या फिट टॉपिकली दोनों तरह से कर सकते हैं पर इसे दोस्तो सीमित मात्रा में ही आपको इस्तमाल करना चाहिए कैसे करना है दोस्तो इसके बारे में हम आपको बता रहे हैं तो दोस्तो लाजबंती का रस का सेवन आप कर सकते हैं इसके अलावा दोस्तो इसके कैपसूल भी आपको मिल जाते हैं जिने आप डॉक्टर की सला से ले सकते हैं इसकी जड़ो पत्ते के चूर्ण को दोस्तो दूद के साथ लिया जा सकता है वहीं लाजबंती के रश में दोस्तो सहद वा काली मिर्श मिलाकर भी आप इसका सेवन कर सकते हैं इसकी पत्तियों से बने पेश्ट को दोस्तो घाव पर भी लगाया जा सकता है तो इस तरह से दोस्तो आप इसका प्रयोग कर सकते हैं अलग-अलग परशानिया होने पर दोस्तो इसके फायदों के साथ साथ कुछ नुकसान भी है लेकिन नुकसान दोस्तो बहुत कम है लेकिन फिर भी हमें नुकसान के बारे में जानना बहुत जरूरी हो जाता है दोस्तो अगर इसे अधिक मात्रा में लिया जाये तो इस सेहत पर नुकसान दायक असर डाल सकती है अगर हम इसके कुछ नुकसान की बाद करें दोस्तों तो कुछ लोगों को इसके उपयोक से टुचा में जलन महसूस हो सकती है ऐसे मैं अगर कोई इसके पेश्ट को दोस्तों टुचा में लगानी की सोच रहा है तो वो पहले इसके बारे में या दोस्तों बच्चे के लिए से लेने से पहले डौक्टर की सलाज जरूर लें। अगर कोई किसी बिमारी के लिए दवाई ले रहा है तो इसके सप्लिमेंट को दोक्टव अपने आहार में शामिल कि आपके लिए लाबदयक होता है अलग-अलग परिषानियों में आशा करतें दोस्तो् वीडियो आपको इंफरमेटिव लगा होगा वीडियो दोस्तों इंफरमेटिव लगा हो तो लाइक और शेर जरूर करें साथ ही आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और जोड़े हमारे चैनल के साथ वीडियो में आप सभी अंतक बने रहें उसके लिए आप सभी का धन्यवाद